मेरा अपना मानना है कि प्रियांख कानूनगो नाम के एक व्यक्ति हैं जो NCPCR, the National Commission for Protection of Child Rights के हैड है जो शाखा से ट्रेनिंग लेकर आए हैं और जब गैर राजनितिक यात्रा में बच्चे ललक के राहुल जी के साथ आ रहे थे और ना राजनिती की कोई बात हो रही थी ना वोट की कोई बात हो रही थी तो उन्होंने बड़े तगड़े से Election Commission को चिठ्थी लिखी थी और Election Commission ने फिर उसको उनके बोला यह हमारा अधिकार्चेत नहीं आपको जो करना है इस पर करिये आप मू की खानी पड़ी थी प्रियांक कानुन गो आज कौन सी कुम्बकर्ण की नीद सो रहे यह हम जानना चाहते हैं एक छोटी सी बच्ची को वोट मांगने के लिए उकसाया जा रहा है और वहां पर प्रधान मंत्री के बगल में खड़े होकर विशुद राजनितिक काम उसस सवाल है लेकिन यह होता है अब्यूज ऑफ चाइल चिल्रेन कि उनको विशुद राजनितिक कारणों के लिए रैली में वोट मांगने के लिए आप इस्तमाल कर रहे हैं यह है अब्यूज ऑफ चाइल राइट्स इस पर NCPCR को जगना चाहिए लेकिन आखों पर पट्टी त सीना ठोक के उस विडियो को शेर कर रहा है और कह रहा है कि देखिए छोटी बच्ची ऐसा कर रही है यह चुनाओ अचार संगिता का उलंगन है यह बच्चों के राइट्स का उलंगन है और ऐसे मामलों पर NCPCR को जागना चाहिए लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अपना दम पर रखाया जहां उन्होंने लास्ट अटेंड किया था